बच्चों, आज हम देखेंगे NCERT class 8 की हिंदी की पूरक पाठ्यपुस्तक जिसका नाम है bharat ki khoj, और इस पुस्तक को लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। इस पुस्तक का तीसरा पाठ है जिसका शीर्षक है sindhu ghati sabhyata, और इस पाठ के अंतर्गत बहुत सारे छोटे-छोटे शीर्षक दिए गए हैं जिनके अंतर्गत हम लोगों ने अभ्यास प्रश्न पहले भी देखा है। आज जिस शीर्षक के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न हम देखने जा रहे हैं वो शीर्षक है bhagwadgeeta. तो आइए देखते हैं किन बिंदुओं के अंतर्गत हम अभ्यास प्रश्न देखने जा रहे हैं। पहला है बहुविकल्पीय प्रश्न जो कि क्विज के रूप में होगा। दूसरा है प्रश्न एवं उनके उत्तर। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है दिए गए बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही विकल्प पर निशान लगाइए। यहाँ आपके सामने एक प्रश्न दिया होगा जिसके चार विकल्प भी होंगे, उनमें से जो सबसे सही विकल्प है उस पर आपको निशान लगाना है। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो आइए प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। पहला है bhagwadgeeta किस महाग्रंथ का अंश है? विकल्प हैं क वाल्मीकि पुराण, ख mahabharat, ग रामायण, घ गीता उपदेश। सही उत्तर है ख mahabharat. दूसरा प्रश्न है bhagwadgeeta में कुल कितने श्लोक हैं? विकल्प हैं क 750, ख 740, ग 700, घ 720। सही उत्तर है ग 700। तीसरा प्रश्न है कृष्ण ने अर्जुन को क्या संदेश दिया था? विकल्प हैं क कर्म में विश्वास और फल की इच्छा न करना ही सच्चा धर्म है, ख हिंसा जीवन में अनिवार्य है, ग निरंतर आगे बढ़ना ही जीवन है, घ कर्म हमेशा सोच समझकर करना चाहिए। सही उत्तर है क कर्म में विश्वास और फल की इच्छा न करना ही सच्चा धर्म। चौथा प्रश्न है सार्वभौमिकता शब्द का अर्थ क्या है? विकल्प हैं क सबके द्वारा चुना हुआ, ख सार्वजनिक रूप से सर्वश्रेष्ठ, ग सबके लिए महत्वपूर्ण, घ सबके लिए सम्माननीय। सही उत्तर है ख सार्वजनिक रूप से सर्वश्रेष्ठ। पांचवा प्रश्न है तिलक और अरविंद घोष ने किस महाकाव्य की व्याख्या अपने ढंग से की है? विकल्प हैं क mahabharat, ख रामायण, ग कवितावली, घ गीता। सही उत्तर है घ गीता। छठवां प्रश्न है bhagwadgeeta का आरंभ कब हुआ था?
विकल्प हैं क महाभारत युद्ध के मध्य में, ख महाभारत युद्ध के बाद, ग महाभारत युद्ध आरंभ होने से पहले, घ युद्ध करते हुए। सही उत्तर है ग महाभारत युद्ध आरंभ होने से पहले। सातवां प्रश्न है, किसकी अंतरात्मा युद्ध के परिणाम को सोचकर परेशान है? विकल्प हैं क कृष्ण, ख युधिष्ठिर, ग अर्जुन, घ भीम। सही उत्तर है ग अर्जुन। आठवां प्रश्न है, गीता में वर्णित मानव विकास के कौन से तीन मार्ग हैं जिनके बीच समन्वय करने का प्रयास किया गया है? विकल्प हैं क अहिंसा, सत्य और कर्म, ख परिश्रम, त्याग और भक्ति, ग ज्ञान, सत्य और अहिंसा, घ ज्ञान, कर्म और भक्ति। सही उत्तर है घ ज्ञान, कर्म और भक्ति। नौवां प्रश्न है, गीता की रचना कब हुई थी? विकल्प हैं क पुरातन काल से पहले, ख बौद्ध काल से पहले, ग सतयुग में, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ख बौद्ध काल से पहले। दसवां प्रश्न है, मनुष्य किन परिस्थितियों में गीता की ओर देखता है? विकल्प कुछ इस तरह से हैं क मन की इच्छा पूर्ण ना होने की दशा में, ख संदेह और कर्तव्य के बारे में दुविधाग्रस्त होने पर, ग अपनों से अलगाव होने पर, घ जब मनुष्य भयग्रस्त होता है। सही उत्तर है ख संदेह और कर्तव्य के बारे में दुविधाग्रस्त होने पर। ग्यारहवां प्रश्न है, राजनीतिक और सामाजिक संकट के अलावा गीता और किस संकट का समाधान बताती है? विकल्प हैं क मनुष्य की असत्य बोलने का, ख मनुष्य के भयभीत होने का, ग मनुष्य की आत्मा के संकट का, घ मनुष्य के अधर्मी होने का। सही उत्तर है ग मनुष्य की आत्मा के संकट का। बारहवां प्रश्न है, महाभारत के युद्ध से पहले अशांत अर्जुन किसका प्रतीक बन जाता है? विकल्प कुछ इस तरह से हैं क उस व्यक्ति का जिसे युद्ध में पराजय का डर है, ख पीड़ित आत्मा का जो कर्तव्य और नैतिकता के बीच फंसा है, ग उस व्यक्ति का जो मृत्यु से डरता है, घ उस व्यक्ति का जो केवल विजय चाहता है। सही उत्तर है ख पीड़ित आत्मा का जो कर्तव्य और नैतिकता के बीच फंसा है। तेरहवां प्रश्न है, गीता में किस बात की निंदा की गई है? विकल्प हैं क अकर्मण्यता, ख हिंसा, ग असत्य, घ छल कपट। सही उत्तर है क अकर्मण्यता। चौदहवां प्रश्न है, गीता में किसके निर्वाह के लिए कर्म का आह्वान किया गया है? विकल्प हैं क जिम्मेदारी, ख सच्चाई, ग कर्तव्य, घ वादा। सही उत्तर है ग कर्तव्य। पंद्रहवां प्रश्न है, गीता में सबसे अधिक बल ज्ञान, कर्म और भक्ति में से किस पर दिया गया है? विकल्प हैं क भक्ति, ख कर्म, ग ज्ञान, घ इनमें से किसी पर भी नहीं। सही उत्तर है क भक्ति।
सोलहवां प्रश्न है, गीता के अनुसार किन दो चीजों को समय के उच्चतम आदर्शों के अनुरूप होना चाहिए? विकल्प हैं क कर्तव्य और त्याग, ख प्रेम और जिम्मेदारी, ग कर्तव्य और प्रेम, घ कर्म और जीवन। सही उत्तर है घ कर्म और जीवन। सत्रहवां प्रश्न है, किस युग में अपने आदर्शों को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए? विकल्प हैं क विशेष युग, ख सतयुग, ग कलयुग, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है क विशेष युग। अठारहवां प्रश्न है, गीता की रचना के बाद कितने हजार वर्षों में भारतवासी बार बार परिवर्तन, विकास और ह्रास की प्रक्रिया से गुजरे? विकल्प हैं क ढाई हजार वर्षों में, ख तीन हजार वर्षों में, ग पांच हजार वर्षों में, घ दो हजार वर्षों में। सही उत्तर है क ढाई हजार वर्षों में। उन्नीसवां प्रश्न है, मनुष्य के मन में जब भी संदेह और कर्तव्य के बारे में दुविधा होती है तो वह गीता की ओर क्यों देखता है? विकल्प हैं क उसमें लिखे काव्यों को पढ़ने के लिए, ख पुराने इतिहास को जानने के लिए, ग प्रकाश और मार्गदर्शन के लिए, घ लिखी बातों की सच्चाई परखने के लिए। सही उत्तर है ग प्रकाश और मार्गदर्शन के लिए। बीसवां प्रश्न है, गीता में किस वाक्य से इसकी सार्वभौमिकता का पता चलता है? विकल्प हैं क सभी रास्ते मुझ तक आते हैं, ख जीव हत्या निषेध है, ग अहिंसा परम धर्म है, घ सच्चाई का रास्ता ईश्वर तक पहुंचाता है। सही उत्तर है क सभी रास्ते मुझ तक आते हैं। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न या क्विज पर आधारित प्रश्न जो है वो खत्म होते हैं। आइए देखते हैं इस शीर्षक से संबंधित कुछ प्रश्न और उनके उत्तर। प्रश्न एक, bhagwadgeeta में मानव विकास के कौन से तीन मार्ग बताए गए हैं? उत्तर है, bhagwadgeeta में मानव विकास के जो तीन मार्ग बताए गए हैं वे हैं ज्ञान, कर्म और भक्ति। मनुष्य को हमेशा ज्ञान, कर्म और भक्ति में तालमेल बनाए रखने का प्रयत्न करना चाहिए। इन तीनों में सबसे अधिक बल भक्ति के मार्ग पर चलने को दिया गया है। दूसरा प्रश्न है, गीता का उपदेश किनके लिए है? उत्तर कुछ इस तरह से है, गीता का संदेश ना तो विशेष धर्म के लोगों के लिए है और ना ही व्यक्तिगत है। यह किसी विचारधारा को मानने वाले लोगों को भी संबोधित नहीं करता। गीता का संदेश सार्वभौमिक है, अर्थात सभी के लिए समान है। यही कारण है कि यह सभी वर्गों और संप्रदायों के लोगों के लिए मान्य है। प्रश्न तीन, bhagwadgeeta किस प्रमुख ग्रंथ का अंश है? इसकी रचना किसके द्वारा और कब की गई थी? उत्तर है, bhagwadgeeta mahabharat ग्रंथ का अंश है। इसकी रचना ढाई हजार वर्ष पहले की गई थी। यह रचना काव्य शैली में की गई है। कृष्ण द्वारा mahabharat के युद्ध से पहले अर्जुन को जो उपदेश दिया गया था उसी उपदेश को संग्रहित करके bhagwadgeeta का रूप दिया गया है।
प्रश्न चार, भारत के कौन-कौन से नेताओं ने भगवत गीता के उपदेशों को अपनी कार्यशैली का आधार बनाया है? उत्तर है, आधुनिक युग के विचारक बाल गंगाधर तिलक, अरविंद घोष एवं गांधी जी ने अपने विचारों का आधार गीता को ही बनाया है। कई अन्य लोग भी हिंसा और युद्ध का क्षेत्र इसी के संदेश के आधार पर निश्चित करते थे। तो यहाँ पर प्रश्न और उत्तर भी खत्म होते हैं। तो बच्चों, आशा है हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक bharat ki khoj के तीसरे पाठ के अंतर्गत दिया गया शीर्षक भगवत गीता से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को करने के बाद आप सब इस पाठ को और भली भांति समझ पाएंगे। NCERT class 8 की पूरक पाठ्य पुस्तक के अन्य पाठों से संबंधित अभ्यास प्रश्न भी हम आगे अवश्य पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.